नमस्कार। Target with Alok online institute पर मैं गौरव निरंजन, भूगोल और पर्यावरण का आपका अध्यापक। आगामी परीक्षा जिसका माहौल बखूबी बना हुआ है उत्तर प्रदेश में, शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी, टीचर एबिलिटी टेस्ट, जिसमें उत्तर प्रदेश के सैकड़ों सैकड़ों विद्यार्थियों का जिसमें बिल्कुल जी जान से लगे हुए हैं इस परीक्षा के लिए, उसी की बेहतर से बेहतर तैयारी हमारे यहाँ कराई जा रही है। एक बैच सफलतापूर्वक चल रहा है और दूसरा बैच आप लोगों की डिमांड पर जल्द ही आने वाला है। किस प्रकार से इस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, आ, किस प्रकार इसका पैटर्न भी चेंज हो रहा है, उसी के संदर्भ में आज बात करेंगे। उसी के संदर्भ में आज हम आपको कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व कराएंगे पर्यावरण से संबंधित। अगर प्राइमरी में बात करें तो प्राइमरी में इससे पूरे के पूरे तीस क्वेश्चन आएंगे आपके ईवीएस से, और जूनियर में बात करें तो जूनियर में भी इससे पर्याप्त क्वेश्चन आते हैं। जूनियर में न केवल पर्यावरण आता है बल्कि उसके साथ साथ पूरा जीएस का पोर्शन पूछा जाता है। एक बैच सफलतापूर्वक चल रहा है। आप हमारे यहाँ जो भी विद्यार्थी पढ़ रहे हैं आप उनसे हमारा फीडबैक ले सकते हैं। नियमित रूप से कक्षाएं चलाई जा रही हैं और उनका टाइमली कोर्स समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक ना। चलिए आइए, तो इसी में हम देखते हैं कि जो भी पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं किस प्रकार इनका ट्रेंड बदल रहा है, उसी संदर्भ में मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, साथ ही साथ उनका डिस्क्राइब भी करूंगा जिस क्वेश्चन का आपको आंसर नहीं मालूम होगा। चलिए, तो आपकी स्क्रीन पर आज का पर्यावरण का पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, और ये रहा पर्यावरण का पहला क्वेश्चन। कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषक अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है? कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषक अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है? ऑप्शन ए है SO2, option B HCl, option C H2S और ऑप्शन डी N2, ठीक ना। चलिए हम आपको समझाते हैं, समझते हुए चलना है। तो अम्लीय वर्षा की बात हो रही है यहां पर, देखिएगा अम्लीय वर्षा जहां पर हमारी तेल रिफाइनरी है, तेल रिफाइनरी उत्तर प्रदेश में एक ही तेल रिफाइनरी है, और उत्तर प्रदेश में जो तेल रिफाइनरी है वो आपकी मथुरा में है। कहां पर है? मथुरा। तेल रिफाइनरी से जो गैस निकलती है उस गैस का नाम है SO2। तेल रिफाइनरी से जो गैस निकलती है उस गैस का नाम है SO2 गैस। ये SO2 गैस जब वायुमंडल में आती है तो SO2 गैस वायुमंडल में आने के बाद जल से क्रिया कर लेती है, और जल से क्रिया करने के बाद यह निर्माण कर देती है H2SO4 का। जल से क्रिया करने के बाद यह निर्माण कर देती है H2SO4 का। अब यहाँ पर बादलों का निर्माण हुआ, और बादलों के निर्माण के बाद जब बारिश होती है, बादलों के निर्माण के बाद जब बारिश होती है तो इस वर्षा में वर्षा जल के साथ साथ वर्षा जल और वर्षा जल के साथ साथ इसमें H2SO4 पाया जाता है।
इसी वर्षा जल के साथ H2SO4 जब पाया जाएगा तो इसी वर्षा को हम नाम दे देते हैं अम्लीय वर्षा या एसिड रेन। अम्लीय वर्षा या इसी को नाम दिया जाता है एसिड रेन, अम्लीय वर्षा। तो कौन सा वायुमंडलीय प्रदूषक के द्वारा यह वर्षा उत्पन्न हो रही है? तो यह वर्षा उत्पन्न हो रही है SO2 gas के कारण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा SO2 gas. सही आंसर इन चारों ऑप्शन में जो सबसे सही आंसर होगा वो होगा SO2 gas. समझ में आया पहला क्वेश्चन? चलिए दूसरे क्वेश्चन की ओर भागते हैं हम लोग, दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिएगा, ये रहा आपके स्क्रीन पर दूसरा क्वेश्चन। निम्न में से कौन सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्र है? यानी सर्वाधिक उत्पादकता वाला पारिस्थितिकी तंत्र पूछा जा रहा है, सबसे अधिक उत्पादन या उत्पादक किस पारिस्थितिकी तंत्र का होता है? तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक शब्द समझते हैं, उत्पादक। सबसे पहले जो हम शब्द समझेंगे उत्पादक। उत्पादक क्या होते हैं? उत्पादक, उत्पादक के अंतर्गत हम पेड़ पौधों को शामिल करते हैं। उत्पादक के अंतर्गत हम पेड़ पौधों को शामिल कर लेते हैं। पेड़ पौधे, जहां पर पेड़ पौधे अधिक मात्रा में होंगे हम बोलते हैं वहां की उत्पादकता अधिक होती है। इन्हीं पेड़ पौधों से जीव जंतु, पेड़ पौधों से जीव जंतु क्या प्राप्त करते हैं? तो इन्हीं पेड़ पौधों से जीव जंतु अपना भोजन प्राप्त करते हैं। पेड़ पौधे कहां पर अधिक मात्रा में पाए जाएंगे? पेड़ पौधों का विकास अधिक मात्रा में कहां पर होगा? तो पेड़ पौधे अधिक मात्रा में वो ऐसे क्षेत्रों में पाए जाएंगे जहां पर वर्षा अधिक होगी, जहां पर वर्षा अधिक होगी, यानी पेड़ पौधों की मात्रा निर्भर करती है जल की मात्रा पर। जहां पर जल की मात्रा यानी बारिश अधिक, वहां पर पेड़ पौधों की संख्या अधिक। अब देखिएगा इन चार क्षेत्रों में से वह कौन सा क्षेत्र है, इन चार क्षेत्रों में से वह कौन सा क्षेत्र है जहां पर वर्षा अधिक होती है? इन चार क्षेत्रों में से वह कौन सा क्षेत्र है जहां पर वर्षा अधिक होती है? तो इन चार क्षेत्रों में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र विषुवत रेखीय वन क्षेत्र है, विषुवत रेखीय क्षेत्र है। विषुवत रेखा मतलब हमारे ग्लोब पर, हमारी पृथ्वी पर विषुवत रेखा के आसपास के क्षेत्र को हम विषुवत रेखीय क्षेत्र बोलते हैं। और इस विषुवत रेखीय क्षेत्र में पाए जाने वाले वनों को, जंगलों को हम विषुवत रेखीय वन बोलते हैं, ठीक ना। विषुवत रेखा पर वर्षा अधिक होने का कारण, विषुवत रेखा पर वर्षा इसलिए अधिक होती है क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर अधिक होता है और टेम्परेचर अधिक होने के कारण ही यहाँ पर वर्षा हो जाती है। यानी वर्षा को प्रभावित करने वाला एक महत्वपूर्ण कारक हमें क्या मिला? तो वर्षा को प्रभावित करने वाला एक महत्वपूर्ण कारक मिल गया हमें तापमान। तो अगर तापमान के आधार पर देखें तो इस वाले क्षेत्र में, विषुवत रेखीय क्षेत्र में तापमान अधिक होने के कारण वर्षा अधिक होगी और वर्षा अधिक होने के कारण पेड़ पौधों का विकास अधिक होगा और जहां के पेड़ पौधे अधिक, जहां पर पेड़ पौधों की संख्या अधिक, वहां की उत्पादकता अधिक। तो निम्न में से कौन सर्वाधिक उत्पादक पारिस्थितिकी तंत्र है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विषुवत रेखीय वन। अब इसी में पूछ लेता सबसे कम कौन सा है, तो सबसे कम हो जाएगा टुंड्रा बायोम।
क्योंकि टुंड्रा बायोम ध्रुवों के पास पाया जाता है। कम तापमान होने के कारण, कम तापमान होने के कारण वर्षा नहीं होती है, और जब वर्षा नहीं हो पाती है तो पेड़ पौधों का विकास होना संभव नहीं हो पाता है। बोलिए, क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। पृथ्वी के वातावरण में किस मंडल में ओजोन परत पाई जाती है? सिंपल सा क्वेश्चन डाले हैं एक हम, क्योंकि पूछा जाता है। और यहाँ पर जो वायुमंडल की हमारी पांच परतें होती हैं, उन पांच परतों को मैंने हिंदी में न लिखकर इंग्लिश में लिखा है, क्योंकि कई बार ट्रेंड बदल देता है, वो इंग्लिश वाला टर्मिनोलॉजी पूछ लेता है, इंग्लिश का नामकरण पूछता है। चलिए देखिएगा, तो जो हमारा वायुमंडल है, हमारे वायुमंडल में बेसिकली पांच परतें पाई जाती हैं। सबसे नीचे क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल और बहिर्मंडल, ठीक ना, ये पांच परतें हैं। क्षोभ मंडल को हम इंग्लिश में ट्रोपोस्फीयर बोलते हैं, ट्रोपोस्फीयर, क्षोभ मंडल। जितनी भी मौसमी संबंधित घटनाएं होती हैं वो यहीं घटित होती है। दूसरा वाला जो मंडल है इसको हम समताप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? समताप। और समताप मंडल को इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। समताप मंडल को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? स्ट्रेटोस्फीयर। इसी समताप मंडल में ओजोन गैस की एक परत होती है। इसी समताप मंडल में ओजोन गैस की एक परत है, और समताप मंडल में ओजोन गैस की परत होने के कारण ही समताप मंडल को ओजोन मंडल नाम से भी जानते हैं। अब मान लीजिएगा अगर इसी को मैं और डिस्क्राइब करूं कि आखिर ओजोन परत क्यों जरूरी है, तो सूर्य से आठ प्रकार का प्रकाश आता है, उसमें एक प्रकाश होता है अल्ट्रावायलेट रेज, परावैगनी किरण है। कौन सी किरण है? परावैगनी किरण है। तो जो ओजोन लेयर होती है यह सूर्य से आने वाली हानिकारक हानिकारक परावैगनी किरणों को, हानिकारक परावैगनी किरणों को या तो अवशोषित कर लेती है या पृथ्वी के अंदर आने से रोकती है, हमारे धरातल पर आने से रोकती है, अधिकांश मात्रा में इसको अवशोषित कर लेती है, तो पराबैंगनी किरणों को धरातल पर आने से रोकती है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है पृथ्वी के वातावरण में किस मंडल में ओजोन परत पाई जाती है, तो ओजोन परत समताप मंडल में पाई जाती है, और समताप मंडल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो समताप मंडल को इंग्लिश में स्ट्रेटोस्फीयर बोलते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक ना। चलिए हो गया क्वेश्चन नंबर तीन के बाद क्वेश्चन नंबर चार पर आते हैं हम लोग। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चार। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ पर इस सूची एक है और इस सूची दो है, ठीक ना। चलिए पूछ रहा है भारत में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं, तो भारत में राष्ट्रीय पार्कों की संख्या पूछी जा रही है। तो अगर बात करें राष्ट्रीय पार्क तो 2018 तक भारत में 103 राष्ट्रीय पार्क थे, वर्तमान समय में इनकी संख्या 105 है।
हाथी रिजर्व क्षेत्र कितने हैं भारत में? तो वर्तमान समय में भारत में 32 हाथी रिजर्व क्षेत्र है। क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस प्रकार। टाइगर रिजर्व क्षेत्र, तो टाइगर रिजर्व क्षेत्र जहां पे टाइगरों को हमने संरक्षण दिया उनकी संख्या है 50। कितनी है? 50। और जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कितने हैं? तो हमारे पास जो जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं वो 18 है। तो इस प्रकार इसका सही हो जाएगा। राष्ट्रीय पार्कों की संख्या 105, हाथी रिजर्व क्षेत्र 32, टाइगर रिजर्व क्षेत्र कितने 50 और जैव मंडल आरक्षित क्षेत्रों की संख्या हो जाएगी 18। कितनी हो जाएगी? 18। इसको मैंने क्लास नोट्स में जो भी विद्यार्थी हैं हमारे ऑनलाइन बैच में जो भी एडमिशन लिए हैं उनको मैं डिटेल में पढ़ाया हूँ और बखूबी वो आंसर भी दे पा रहे होंगे, ठीक ना। चलिए हो गया क्वेश्चन नंबर चार के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर पांच पर। संविधान के किस अनुच्छेद में यह उपबंधित है कि राज्य कि राज्य पर्यावरण का संरक्षण व संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवों की रक्षा का प्रयास करेगा? तो हमारे मूल संविधान में ऐसा कोई उल्लेख नहीं था, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन का जब किया गया, बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में जब किया गया तो हमारी जो डीपीएसपी हैं, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, उस राज्य के नीति निर्देशक तत्व के आर्टिकल 48 में हमने एक क्लॉज जोड़ दिया 48 ए। 48 ए में इस बात का उल्लेख किया गया कि कौन सा राज्य पर्यावरण का संरक्षण व संवर्धन करेगा, साथ ही साथ वन, जंगल एवं उन जंगलों में रहने वाले जीवों को हम वन्य जीव कहते हैं, वन्य जीव की रक्षा का क्या करेगा प्रयास, कौन? राज्य। और राज्य की बात जहां पर की गई है हमारे संविधान में वो है राज्य के नीति निदेशक तत्व, राज्य के नीति निदेशक तत्व, नीति निदेशक, नीति निदेशक तत्व। और राज्य के नीति निदेशक तत्वों को इंग्लिश में बोलते हैं डीपीएसपी, ठीक ना, डीपीएसपी। अब अगर भाग पूछ ले तो भाग बताने की हमें कोई आवश्यकता नहीं है, जान रहे होंगे कि 48 से 48 21 अनुच्छेद, अनुच्छेद 48 हो गया, किस भाग में शामिल है आप बखूबी जानते हैं, और जानते हैं तो कमेंट करके प्लीज बताइएगा किस भाग में होगा ये। चलिए ठीक ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 48 ए, ठीक ना, 48 ए। पांच के बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर छह, केंद्र सरकार ने किस वर्ष वन्यजीव संरक्षण अधिनियम पारित किया? केंद्र सरकार के द्वारा जंगलों में रहने वाले जो जीव जंतु हैं, जिनको हम वन्य जीव बोलते हैं, वाइल्ड लाइफ बोलते हैं इंग्लिश में, उनके संरक्षण के लिए एक अधिनियम पारित किया। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है, न केवल UPTET में बल्कि अन्य एग्जाम जो होते हैं पीसीएस में तक ये क्वेश्चन पूछा गया। तो केंद्र सरकार ने किस वर्ष वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित किया? तो इसका सही आंसर क्या है? 1970, 1971, 1972 या 1974? तो केंद्र सरकार ने 1972 में, केंद्र सरकार ने 1972 में यह अधिनियम क्या किया था, पारित किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छह का सही आंसर हो जाएगा उन्नीस बहत्तर में, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर छः के बाद क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। ये देखिएगा, मैंने क्वेश्चन उठाए हैं जो हमारे अनुसंधान केंद्र होते हैं, हमारे संस्थान होते हैं जहाँ पे हम कोई किसी प्रकार की कोई रिसर्च करते हैं, उनसे संबंधित भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं। लिखा है राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान, इसको इंग्लिश में नीरी बोलते हैं, national environment engineering research institute, NEERI बोला जाता है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान अवस्थित है कहाँ पर? इसका मुख्यालय है, अवस्थित है बेंगलोर में, हैदराबाद में, नागपुर में या नई दिल्ली में, ठीक ना। तो नीरी, जिसको national national environment engineering research institute कहा जाता है, यह कहाँ पर है? तो यह महाराष्ट्र के नागपुर में है। कहाँ पर है? महाराष्ट्र के नागपुर में है। पीसीएस के साथ साथ अन्य छोटी परीक्षाओं में भी पूछा जाता है, नागपुर में है, पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर सात के बाद आइएगा क्वेश्चन नंबर आठ पर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर आठ। एक पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण से अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है, पहले बढ़ती है फिर घटती है, ठीक ना। ये अधूरा रह गया, पहले बढ़ती है फिर घटती है, मैं लिख दे रहा हूं पूरा, फिर घटती है, ये है एक ऑप्शन, ठीक ना। चलिए, तो एक वैज्ञानिक आया जिसका नाम था लिंडमान। लिंडमान नामक वैज्ञानिक ने यह बताया कि मान लीजिएगा यहाँ पर पहले मैं लिख रहा हूं उत्पादक, उत्पादक को जो ग्रहण करेगा उसका नाम है उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक को ग्रहण करता है, प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीयक उपभोक्ता ग्रहण करता है, और द्वितीयक उपभोक्ता को कौन ग्रहण करता है? तो द्वितीयक उपभोक्ता को ग्रहण करता है तृतीयक उपभोक्ता। कौन ग्रहण करता है? तृतीयक उपभोक्ता। तो उत्पादक को प्राथमिक, प्राथमिक को द्वितीयक और द्वितीयक को कौन करता है? तृतीयक। जब प्राथमिक उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक को ग्रहण करेगा तो मान लीजिएगा अगर उत्पादक के पास 100% ऊर्जा है, जैसे ही प्राथमिक उपभोक्ता इसको ग्रहण करेगा 90% ऊर्जा का ह्रास हो जाता है, मात्र इसकी 10% ऊर्जा यहाँ तक पहुंचती है। केवल कितनी? 10% ऊर्जा पहुंचती है। वैसे प्राथमिक को जब द्वितीय ग्रहण करेगा तो इसके पास भी मात्र कितने प्रतिशत ऊर्जा पहुंचेगी? मात्र 10%। वैसे इसको ये ग्रहण करेगा तब भी कितने प्रतिशत ऊर्जा पहुंचेगी? तो मात्र कितने प्रतिशत? मात्र 10%। कितने प्रतिशत? 10% ऊर्जा पहुंचती है। इस नियम को 10% का नियम, इस नियम को 10% का नियम या लिंडमान का नियम कहते हैं।
लिंडमान का नियम या 10% का नियम। तो आप बताइएगा, एक पोषण स्तर से लिखा है पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य में स्थानांतरण के पश्चात बढ़ती या घटती है। इसके पास 100% ऊर्जा थी, जब इससे इसमें गई तो बढ़ी या घटी है, इसकी तो बढ़ी है, लेकिन ऊर्जा पूछ रहा है तो ऊर्जा, ऊर्जा तो बढ़ गई। लेकिन अगर ऐसा पूछा जाता कि उत्पादक से प्राथमिक में जाएगी तो ऊर्जा पर क्या प्रभाव पड़ता, तो हम बोल लेते घटती है। क्वेश्चन एक बार और से पढ़िएगा। एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य पोषण स्थानांतरण में, अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है, पहले बढ़ती है फिर घटती है। तो ऊर्जा पूछ रहा है, इसकी 100% ऊर्जा का मात्र कितने प्रतिशत यहाँ पे भाग गया, 10%। तो ये बताइए प्राथमिक के पास जितनी थी उसके अलावा कितनी प्रतिशत और आ गई, 10% और आ गई, तो इसकी में ऊर्जा क्या होगी, ऊर्जा बढ़ती है। ऊर्जा क्या होती है, ऊर्जा बढ़ती है। अच्छे से क्वेश्चन को याद रखिएगा, ठीक ना। चलिए ऊर्जा बढ़ेगी। अब अगर ऐसा कह देता कि उत्पादक की कितनी प्रतिशत ऊर्जा का केवल स्थानांतरण हो पाता है, तो 10%। लेकिन यहाँ पर एक चीज पूछ रहा है, ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात बढ़ती है घटती है, तो इसके पास अगर 100 थी तो 100 में से जब इसके पास आई तो इसके पास मान लीजिए कि पहले एक्स थी, अब 10% और आ गई तो कितना हो गया, दस एक्स, दस प्लस एक्स हो गई है, तो बढ़ गई ना, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बढ़ती है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 8 के बाद क्वेश्चन नंबर 9 देखिएगा। निम्न घाटियों में सर्वाधिक जैव विविधता वाली घाटी कौन सी है? निम्न घाटियों में सर्वाधिक जैव विविधता वाली घाटी कौन सी है? मूर्खा घाटी, दून घाटी, कांगड़ा घाटी या शांत घाटी। देखिएगा यहाँ पर एक शब्द लिखा है मैंने, और यहाँ पर जो शब्द लिखा है इस शब्द का नाम है जैव विविधता। जैव विविधता, जैव का मतलब है यहाँ पर जीव जंतु, जैव का मतलब है जीव जंतु और जीव जंतु के साथ पेड़ पौधे। तो जैव का अर्थ क्या है, जीव जंतु या पेड़ पौधे, और विविधता का अर्थ है भिन्नता। विविधता का अर्थ क्या है, तो इस विविधता का अर्थ है भिन्नता, यानी जीव जंतु और जीव जंतु और पेड़ पौधों की भिन्नता को हम जैव विविधता कहते हैं। अभी बताइएगा पेड़ पौधे जहाँ कहाँ पर अधिक मात्रा में पाए जाएंगे, तो अभी अभी बताया था कि जहाँ पे वर्षा की मात्रा अधिक होगी वहां पर पेड़ पौधों की संख्या अधिक होगी। तो इनमें से जहां पर भी वर्षा अधिक होगी वहां पर सघन जंगल पाए जाएंगे, तो वहां की जैव विविधता अधिक हो जाएगी। जहां पर वर्षा कम होगी वहां पर कम वनस्पति पाई जाएगी और वहां की जैव विविधता कम हो जाएगी। तो कह रहा है मूर्खा घाटी, मूर्खा घाटी, मूर्खा घाटी, दून घाटी, कांगड़ा घाटी, शांत घाटी। शांत घाटी इसका सही आंसर है। शांत घाटी जो आपकी है वो केरल में है।
शांत घाटी आपकी कहाँ पर है? केरल में है। और ये बखूबी जानते हैं आप कि जब सबसे पहले मानसून भारत में आता है तो केरल और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित जो पर्वत हैं, उन पर्वतों से टकराता है और टकराने के बाद क्या कर देता है? टकराने के बाद वर्षा करता है और अधिक मात्रा में वर्षा होती है केरल में। अधिक मात्रा में केरल में वर्षा होने के कारण वहाँ की घाटी में घने जंगल पाए जाते हैं। उन घने जंगलों को किस नाम से जानते हैं? उन घने जंगलों को हम शांत घाटी के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? शांत घाटी। चलिए, हो गया। चलिए, तो ये कौन सा था? क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ के बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दस। उत्तर प्रदेश स्पेशल से लिया हमने। निम्नलिखित में से किस जनपद में चंद्रप्रभा चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य स्थित है? चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो याद रख लीजिएगा, चा से चंद्रप्रभा और चा से चंदौली, चा से चंद्रप्रभा और चा से चंदौली। तो चंद्रप्रभा जो वन्यजीव अभ्यारण्य वो उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? तो उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में है। कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के चंदौली जिले में है। ये क्वेश्चन आपको याद रखना है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर दस के बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ध्वनि प्रदूषण से लिया मैंने, ध्वनि प्रदूषण ध्वनि से लिया है मैंने, समझिएगा अच्छे से। लिखा है, सामान्यतः सिनेमा घरों की दीवार पर कारपेट लगाया जाता है क्योंकि यह है। आप अगर सिनेमा घर गए होंगे तो आपने देखा होगा कि सिनेमा घर की जो दीवार होती है अंदर की, वो चिकनी नहीं होती है। या तो उस पर कारपेट लगाया जाता है, कपड़ा लगाया जाता है, कालीन लगा दिया जाता है, या उसको खुरदुरा बनाया जाता है। क्यों? यही तो पूछ रहा है। दीवारों पे कारपेट लगाया जाता है क्योंकि यह ध्वनि की तीव्रता बढ़ा देता है, ध्वनि की तीव्रता बढ़ा देता है, ध्वनि को परावर्तित होने से रोकता है, ध्वनि को मधुर बनाता है। उपरोक्त सभी सही है। आप देखिएगा, इमेजिन करिएगा, आपके पास कमरा होगा जो, उस कमरे में जब तक आपका सामान पड़ा होगा, आप बोलेंगे, जितनी तेज गति से बोलेंगे तो आपको लगेगा नहीं कि आप तेज बोल रहे हैं, लेकिन जैसे ही उस कमरे में से सारा का सामान बाहर निकाल दिया जाए और आप उसमें बोलिएगा तो आपकी आवाज़ गूंजेगी, गूंजेगी, क्योंकि वहाँ पर स्रोत हैं, आप बोल रहे हैं, आप स्रोत हैं, लेकिन आपको सुनने वाला कोई नहीं, आपको श्रोता नहीं है। तो आपकी ध्वनि दीवार से टकराएगी और दीवार से टकराने के बाद गूंजेगी। चिकनी सतह जो होती है, चिकनी सतह पर परावर्तन अधिक होता है, इसको हम एल्बिडो बोलते हैं। गर्मियों में हम सफ़ेद शर्ट पहनते हैं, क्यों? अगर गर्मियों में हमने काली शर्ट पहन ली तो काली शर्ट क्या करेगी? अधिक मात्रा में प्रकाश को अवशोषित करेगी। जब अधिक मात्रा में प्रकाश को अवशोषित करेगी तो गर्मी बढ़ने लगती है। यानी काले रंग की जो परावर्तन क्षमता होती है वो कम होती है, जबकि सफ़ेद रंग की परावर्तन क्षमता अधिक होती है। अब बात करते हैं इतना समय आने के बाद हम सिनेमा घरों की। अगर सिनेमा घरों की दीवार चिकनी बनाई जाए, एकदम चिकना जैसे आपके कमरे बनाए जाते हैं, तो होगा क्या, ध्वनि आएगी और ध्वनि टकराने के बाद वापस जाएगी, परावर्तित हो जाएगी और परावर्तित होने के बाद ध्वनि गूंजने लगेगी।
जब ध्वनि गूंजने लगेगी तो क्या आपको मजा आने वाला है मूवी देखने में? नहीं आएगा। तो ध्वनि ना गूंज पाए यानी परावर्तन उसका ना हो पाए, इसलिए सिनेमा घरों की दीवारों पर कारपेट या फिर उन्हें खुरदुरा बना दिया जाता है या उन पर कालीन लगा दी जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सामान्यतः सिनेमा घरों की दीवार पर कारपेट लगाया जाता है क्योंकि यह ध्वनि को परावर्तित होने से क्या करता है, रोकता है, ध्वनि को रोक लेता है परावर्तित होने से, ठीक ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्न में से कहां पर प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? प्रवाल क्या होता है, तो पहले प्रवाल को समझेंगे हम। प्रवाल एक समुद्री जीव है। प्रवाल क्या है, इंग्लिश में कोरल बोलते हैं। यह एक समुद्री जीव है और जो ये समुद्री जीव है ये कहाँ पाया जाता है, तो समुद्री जीव जो है ये उष्णकटिबंधीय महासागर, उष्णकटिबंधीय महासागर या सागरों में पाया जाता है। तो उष्णकटिबंधीय सागर या कहाँ पाया जाता है, महासागरों में पाया जाता है। उष्णकटिबंध की बात करें तो ये हमारा ग्लोब है, यहाँ पर कर्क रेखा है और यहाँ पर मकर रेखा है। तो कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच का जो क्षेत्र होता है उसको हम उष्णकटिबंध कहते हैं। भारत देश, तो भारत देश से एक रेखा गुजरती है और भारत देश से जो रेखा गुजरती है उस रेखा का नाम है कर्क रेखा। तो कर्क रेखा के जो नीचे वाला क्षेत्र है पूरा का पूरा भारत में उष्णकटिबंध का क्षेत्र है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। पूछ रहा है कि कहाँ पर पाई जाएगी, कहाँ पर नहीं पाई जाएगी। तो यहाँ पर एक खाड़ी है, खंबात की खाड़ी पाई जाएगी। यहाँ पे मन्नार की खाड़ी है, भारत और श्रीलंका के बीच में पाई जाती है। जो लक्षद्वीप है हमारा केंद्र शासित राज्य, उस लक्षद्वीप का निर्माण कोरल के द्वारा ही हुआ है, इसलिए उसको हम मूंगा द्वीप कहते हैं। तो लक्षद्वीप में भी पाई जाएगी। कहाँ नहीं पाई जाएगी इन चारों में, तो दमन और दीव में, इन चारों में से प्रवाल भित्ति जो है वो दमन द्वीप में नहीं पाई जाती। प्रवाल जब मर जाते हैं, प्रवाल जो है उष्णकटिबंध एक समुद्री जीव है और यह एक कवच के अंदर रहता है। कवच का एक सिरा बंद होता है, दूसरा खुला रहता है। जब पानी प्रदूषित हो जाता है, प्रदूषित पानी होने के कारण जब इसका सिरा बंद हो जाता है जो और ये मर जाता है तो दूसरा प्रवाल के इससे मिल जाता है, एकदम संलग्न हो जाता है। इस प्रकार इस जब इसकी मृत्यु होगी तो अन्य प्रवाल इससे आकर ऐसे संलग्न हो जाएगा। एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक कई सारे प्रवाल आपस में मिल जाते हैं। जब वो आपस में मिल जाते हैं तो किसका निर्माण कर देते हैं, निर्माण कर देते हैं प्रवाल भित्ति का। तो प्रवाल भित्ति विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कहाँ पर है, तो विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया के समीप है, जिसका नाम है ग्रेट बैरियर रीफ। क्या नाम है? Great barrier reef. चलिए क्वेश्चन नंबर बारह के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह।
मैंने जो आपके एग्जाम में नदियों से संबंधित कुछ परियोजनाएँ या बांधों के संदर्भ में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहाँ से मैंने क्वेश्चन उठाया है, कौन सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पूछ रहा है चार ऑप्शन ए बी सी डी और एक साइड राज्य लिखे हैं और एक साइड उनके संबंधित बाँध लिखे हुए हैं, पूछ रहा है कौन सही नहीं है। तो सरदार सरोवर बाँध गुजरात में है, नर्मदा नदी पर सही है ये। राणा सागर बाँध चंबल नदी पर है, राजस्थान में भी सही है। टिहरी बाँध भागीरथी नदी पर उत्तराखंड में ये भी सही है। नागार्जुन बाँध जो है वो तेलंगाना में है, नागार्जुन कृष्णा नदी पर तेलंगाना में है, जबकि यहाँ पर कर्नाटक लिखा है, तो ए वाला इसका जो ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा, गलत हो जाएगा, लेकिन उसने गलत नहीं पूछा है, कह रहा है सही सुमेल कौन सा नहीं है, तो यही वाला यहाँ पर सही हो जाएगा। नागार्जुन बाँध का संबंध कर्नाटक से नहीं है, बल्कि नागार्जुन बाँध का संबंध जो है वो तेलंगाना राज्य से है। किससे? तेलंगाना से। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। समाचार पत्रों में चर्चित स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट का संबंध है। समाचार पत्रों में आजकल आप देखते होंगे, ये बहुत पुराना क्वेश्चन है, स्वामीनाथन का संबंध किससे? एम एस स्वामीनाथन। और अगर मैं एम एस स्वामी स्वामीनाथन बोल दूँगा तो जाहिर सी बात है आप तुरंत आंसर बता देंगे। भारत में हरित क्रांति कार्यक्रम इन्हीं के सौजन्य से चलाया गया था और हरित क्रांति कार्यक्रम वो उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए था, उत्पादन को बढ़ाने के लिए था। खाद्यान्न उत्पादन, हमारे संसाधन कम थे और जनसंख्या हमारी तेज गति से बढ़ रही थी, तो उत्पादन को बढ़ाने के लिए हरित क्रांति कार्यक्रम चलाया गया था। किसके सौजन्य से? स्वामीनाथन के। तो स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट का संबंध किससे है? कृषि कल्याण से। किससे है? कृषि कल्याण, कृषि में उत्पादन को बढ़ावा देने से है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कृषि कल्याण से। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह के बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिएगा। ये मैंने खाद्य श्रृंखला से एक क्वेश्चन उठाया है। खाद्य श्रृंखला भोजन का एक उपभोक्ता से दूसरे उपभोक्ता में जो स्थानांतरण होता है उसको हम खाद्य श्रृंखला बोलते हैं। कह रहा है घास, घास को कीट ने खाया, एक छोटा जानवर, इस कीट को मेढक ने खाया, मेढक को सर्प ने खाया और सर्प को गरुड़ यानी पक्षी ने खाया, ठीक ना। कह रहा है घास, घास को बकरी खाएगी, बकरी को हाथी खाएगा, तो बकरी को हाथी नहीं खाता है, ये गलत हो गया। घास, घास को सर्प, सर्प को मेढक, मेढक सर्प को नहीं खाता है बल्कि सर्प मेढक को खाता है, ये भी गलत हो गया। कीट, कीट को मेढक ने खाया, मेढक को गरुड़ ने खाया, बिल्कुल गरुड़ को नेवला, नेवला गरुड़ को नहीं खा सकता, ये भी गलत हो गया। तो सही हुआ ऑप्शन ए, घास को कीट खाएगी, कीट को मेढक खाएगा, मेढक को सांप खाएगा और सांप को बाज, गिद्ध या कोई पक्षी खा जाएगा, ठीक ना। यहाँ पर पक्षी को नाम दे दिया गया गरुड़, ठीक ना। तो इसका क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, इसका, इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह।
लिखा है, एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की ओर जाने पर जैव विविधता पर क्या प्रभाव पड़ता है? बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती, पहले बढ़ती फिर घटती। आइए हम समझाते हैं। ये हमारा ग्लोब है और इस ग्लोब पर यहाँ पर एक रेखा है जिसका नाम है विषुवत रेखा। इस ग्लोब पर एक रेखा है और इस रेखा का नाम क्या है? तो इस रेखा का नाम है विषुवत रेखा। क्या नाम है? विषुवत रेखा। यहाँ पर उत्तर ध्रुव है। यहाँ पर कौन सा ध्रुव है? तो यहाँ पर उत्तर ध्रुव है और यहाँ पर एक ध्रुव है और यहाँ पर जो ध्रुव है उस ध्रुव का नाम है दक्षिणी ध्रुव। एक उत्तर ध्रुव और दूसरे ध्रुव का नाम क्या है? तो दूसरे ध्रुव का नाम है दक्षिणी ध्रुव। समझिएगा, जैसे जैसे हम विषुवत रेखा से ऊपर की ओर बढ़ते हैं या विषुवत रेखा से हम नीचे की ओर बढ़ते हैं, यानी विषुवत रेखा से या तो उत्तर ध्रुव जाइए या विषुवत रेखा से दक्षिण ध्रुव, टेम्परेचर में क्या आती है? टेम्परेचर में कमी आती है, ठीक है ना। यानी विषुवत रेखा से उत्तर ध्रुव की ओर जाइए तब भी टेम्परेचर में कमी आएगी, विषुवत रेखा से दक्षिण ध्रुव की ओर जाइए तब भी टेम्परेचर में कमी आएगी, क्योंकि सूर्य की सीधी किरणें जो हैं वो विषुवत रेखा पर ही पड़ती हैं। उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव पर सूर्य की सीधी किरणें नहीं पड़ती हैं, बल्कि सूर्य की कैसी किरणें पड़ती हैं? तिरछी किरणें पड़ती हैं। कैसी पड़ जाती हैं? तिरछी किरणें पड़ती हैं। ये इस बात को आपको याद रखना है, ठीक ना, तिरछी किरणें पड़ती हैं। अभी बताइएगा, अभी मैंने कहा था कि जहां पर तापमान अधिक वहां पर वर्षा अधिक, तो यदि विषुवत रेखा पे तापमान अधिक है तो यहाँ पे वर्षा अधिक होगी, और अगर यहाँ पे वर्षा अधिक होगी तो यहाँ पर वनस्पति अधिक होगी, यहाँ पर वनस्पति अधिक। जैसे जैसे ऊपर बढ़ेंगे तापमान में कमी आएगी, तो तापमान में कमी आने पर वर्षा की मात्रा में कमी आएगी, और वर्षा की मात्रा में कमी आने के कारण वनस्पति की मात्रा में भी क्या आएगी? कमी। यानी विषुवत रेखा से या तो आप उत्तर ध्रुव जाएं या विषुवत रेखा से दक्षिण ध्रुव जाएं, हमेशा वनस्पति की विरलता बढ़ेगी, सघनता नहीं बढ़ेगी। यानी विषुवत रेखा से उत्तर ध्रुव की ओर जाने पर जैव विविधता बढ़ेगी, सॉरी घटेगी। विषुवत रेखा से उत्तर ध्रुव की ओर जाने पर जैव विविधता घटेगी और दक्षिण ध्रुव की ओर जाने पर भी जैव विविधता घटेगी, ठीक ना। इतनी बात हो गई। अब क्वेश्चन कह रहा है एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की ओर, मतलब हम मान लीजिएगा उत्तर ध्रुव से कहाँ जा रहे हैं? उत्तर ध्रुव से हम दक्षिण ध्रुव जाएंगे। जब उत्तर ध्रुव से आप दक्षिण ध्रुव जाएंगे तो पहले आपको विषुवत रेखा पर आना पड़ेगा, और मैंने कहा कि विषुवत रेखा से जब हम ऊपर जाएंगे तो जैव विविधता घटेगी, तो जब विषुवत रेखा से नीचे, सॉरी ध्रुव से जब नीचे आएंगे तो जैव विविधता क्या हो जाएगी? तो यहाँ पर जैव विविधता पहले बढ़ेगी। और जब यहाँ से विषुवत रेखा से नीचे जाएंगे तो विषुवत रेखा से नीचे जाएंगे तो टेम्परेचर घटने के साथ साथ जैव विविधता भी क्या हो जाएगी? घटेगी। तो एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव, अगर हम ऐसा ही यहां मानेंगे तब भी ऐसा ही होगा कि दक्षिण ध्रुव से जब विषुवत रेखा पर आएंगे तो जैव विविधता बढ़ेगी और विषुवत रेखा से यहां पर जाएंगे तो जैव विविधता घटेगी। तो एक ध्रुव से दूसरी ध्रुव की ओर जाने पर पहले जैव विविधता बढ़ती है, उसके बाद जैव विविधता घटती है। एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की ओर जाने पर पहले जैव विविधता में वृद्धि होती है, उसके बाद जैव विविधता में कमी आती है। बोलिए, इतनी बात क्लियर है? क्लियर है? तो 16 का सही आंसर हो जाएगा डी, ठीक ना, डी। अच्छे से याद रखिएगा इसको।
क्वेश्चन नंबर 16 के बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर 17, सभी वायु प्रदूषकों में सबसे खतरनाक, सभी वायु प्रदूषकों में सबसे खतरनाक वायु प्रदूषक कौन सा है? ठीक ना, वायु प्रदूषक जिनके द्वारा वायु प्रदूषण उत्पन्न होता है उनको हम वायु प्रदूषक कहते हैं। और सभी वायु प्रदूषकों में सबसे खतरनाक कार्बन मोनोऑक्साइड होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड यदि मानव के शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है तो यह रक्त को उसका कार्य नहीं करने देता है। और रक्त का मुख्य कार्य क्या होता है? रक्त का मुख्य कार्य होता है ब्लड को, रक्त का मुख्य कार्य होता है ऑक्सीजन को शरीर के अन्य भागों में ले जाना। जब अन्य भागों में, हमारे शरीर के अन्य भागों में ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी तो क्या हम श्वसन की क्रिया कर पाएंगे? हम श्वसन नहीं कर पाएंगे और श्वसन नहीं कर पाने के कारण हमारा दम घुटने लगेगा। इसलिए इसको एक नाम दे दिया गया और इसको नाम दे दिया गया दम घोटू गैस। क्या नाम दे दिया इसको? तो इसको एक नाम दे दिया, इसको नाम दे दिया गया दम घोटू गैस। क्या नाम दे दिया? दम घोटू गैस, ठीक है ना। तो आपको याद रखना है सभी वायु प्रदूषकों में सबसे खतरनाक वायु प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, इसे दम घोटू गैस के नाम से भी जानते हैं, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह के बाद क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, निम्न वायु प्रदूषकों में लाइकेन किसके प्रति अधिक संवेदनशील होते हैं? मतलब पूछ रहा है वह कौन सा वायु प्रदूषक इन चारों प्रदूषकों में जिसको लाइकेन सबसे ज्यादा मात्रा में अवशोषित कर लेता है। पहला है सल्फर डाइऑक्साइड, दूसरा है कार्बन मोनोऑक्साइड, तीसरा है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और चौथा है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक ना। कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। तो लाइकेन जो है वो कार्बन मोनोऑक्साइड के अच्छे अवशोषक माने जाते हैं, लाइकेन, ठीक ना। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। लाइकेन वायु प्रदूषण को कम करते हैं, ठीक है ना, वायु प्रदूषण को कम करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को अधिक मात्रा में अवशोषित करते हैं। याद रखने वाला क्वेश्चन है, पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देख लीजिएगा। यूनेस्को ने की सारणी में, यूनेस्को की सारणी में शामिल भारत का सबसे नवीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो पहले बात करते हैं कि भारत में जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, तो भारत में जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों की संख्या 18, कितनी? 18। यूनेस्को एक संस्था है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इसने किया किया भारत के 11 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों को अपना संरक्षण दिया। तो पूछ रहा है सबसे नवीन यानी ग्यारहवें नंबर का कौन सा है? तो सबसे नवीन जो भारत का सबसे नवीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र जिसको यूनेस्को ने संरक्षण दिया 2018 में अपनी सारणी में शामिल किया था, उसका नाम क्या है? तो सिक्किम का कंचनजंगा अभ्यारण्य। सिक्किम का कंचनजंगा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र यूनेस्को की सारणी में सबसे नवीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, या हम कह सकते हैं इसका अभी तक यूनेस्को ने अपनी सारणी में 11 भारत के 11 जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों को शामिल किया है। हैं कितने? 18। किए कितने शामिल हैं? 11। तो ग्यारहवें को अगर पूछे अंतिम तब भी आप क्या बताएंगे? कंचनजंगा। पूछे सबसे नवीन तब भी आप क्या बताएंगे? तब भी आप बताएंगे कंचनजंगा, ठीक है ना। हो गया। चलिए 19 के बाद क्वेश्चन नंबर 20 देखिएगा। इकोमार्क, इकोमार्क, हेलोग्राम, ये सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके पर्यावरण में। कह रहा है इकोमार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो, जो शुद्ध एवं मिलावट रहित होते हैं, यानी 101% शुद्ध होते हैं, उनमें मिलावट नहीं होती है। पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण होते हैं, प्रोटीन भरपूर्ण होते हैं, प्रोटीन भरपूर्ण होते हैं, आर्थिक दृष्टि से व्यवहार होते हैं, ठीक है ना। आर्थिक दृष्टि से मतलब ज़्यादा महंगे नहीं होते, हम उनको खरीद सकते हैं। तो इको मार्क, यहाँ पर इको, इकोलॉजी, इको का मतलब पर्यावरण से संबंधित है। तो पर्यावरण के प्रति क्या होते हैं, पर्यावरण के प्रति संवेदनशील होते हैं, मैत्रीपूर्ण होते हैं। इनके द्वारा पर्यावरण को किसी भी प्रकार का कोई खतरा नहीं होता है, जिनके द्वारा उन्हीं को हम क्या करते हैं, उन्हीं को हम इको मार्क दे देते हैं, ठीक ना, इको मार्क दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 के बाद आइए क्वेश्चन नंबर 20 पर। पूछ रहा भारत में कब वन महोत्सव का आयोजन किया जाता है? वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है, यहाँ पर सप्ताह वन महोत्सव के नाम से बनाए जाते हैं। यहाँ पर वीक 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर, 1 अगस्त से 7 अगस्त, 1 जुलाई से 7 जुलाई, 23 मई से, 23 मई से 30 मई। तो भारत में जो वन महोत्सव की शुरुआत की गई थी वो के एम मुंशी के द्वारा की गई थी। के एम मुंशी हमारी संविधान सभा के सदस्य थे वो। और ये जो भारत में मनाया जाता है वो 1 जुलाई से 7 जुलाई को मनाया जाता है। 1 जुलाई से कहाँ तक? 1 जुलाई से 7 जुलाई तक, ठीक ना। तो 1 जुलाई से कहाँ तक? 7 जुलाई तक इसको मनाया जाता है, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22। सोच समझ के आंसर दीजिएगा इस क्वेश्चन का, देखने में बहुत सिंपल है लेकिन बहुत डिफिकल्ट है, ठीक ना। आपके एग्जाम में अब मैं आपका एग्जामिनर जो है बड़ा चालाक होता है, बीच बीच में ऐसे क्वेश्चन डाल देता है, आपको लगते हैं बड़े हलवा टाइप के हैं, मतलब हलवा टाइप का मतलब बहुत सिंपल है, लेकिन वो वास्तव में उनमें कहीं ना कहीं ट्रिक लगी रहती है। पूछ रहा है विश्व स्तर पर पर्यावरण दिवस मनाए जाने की घोषणा कब की गई? विश्व स्तर पर पर्यावरण दिवस मनाए जाने की घोषणा कब की गई? 1971 में, 1972 में, 1973 और 1974। तो आपको इसका सही आंसर बताना है। तो पर्यावरण से संबंधित पहला सम्मेलन जो बुलाया गया वो 5 जून 1972 को कहाँ बुलाया गया? स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम। और उसी सम्मेलन में बात कही गई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्व पर्यावरण मनाए जाने की। लेकिन पहला पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? 1973 से मनाया गया। तो यहाँ पर ये नहीं पूछ रहा कब से मनाया गया, यहाँ पूछ रहा घोषणा कब की गई। तो घोषणा कब की गई थी? 5 जून 1972 को घोषणा की गई। लेकिन प्रथम पर्यावरण दिवस, प्रथम पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? तो प्रथम पर्यावरण दिवस कब मनाया गया? तो 1973 में मनाया गया। कब मनाया गया? 1973। आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर, तो इसका सही आंसर ये रहा 1972।
क्वेश्चन नंबर तेईस देखिएगा। दो फरवरी को ईरान के, दो फरवरी उन्नीस सौ बहत्तर को ईरान के रामसर शहर में आर्द्रभूमि, नमभूमि, वेटलैंड बोलते हैं इंग्लिश में, उनके संरक्षण के लिए एक सम्मेलन बुलाया गया। इस सम्मेलन को नाम दिया गया रामसर सम्मेलन। क्या नाम दे दिया गया? नाम दिया गया रामसर सम्मेलन। तो प्रत्येक वर्ष हम 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस या विश्व नमभूमि दिवस के रूप में मनाते हैं, ठीक ना, वर्ल्ड वेटलैंड डे। पूछ रहा वर्ष 2019 में आर्द्रभूमि दिवस की विषय वस्तु क्या थी? मैंने करंट से उठाया ये। 2 फरवरी बीत चुकी है 2019 की, पूछ रहा है कि 2 फरवरी 2019 को जो विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया था उसकी थीम क्या थी? थीम मतलब विषय वस्तु, ठीक ना। नमभूमि एवं उनका विकास, जलवायु एवं नमभूमि परिवर्तन, विकास के लिए नमभूमि, हमारा परिवेश एवं नमभूमि, ठीक ना। तो क्लाइमेट एवं climate and wetland area, a climate change and wetland, ये उसकी थीम थी, यानी जलवायु एवं नमभूमि परिवर्तन। जलवायु परिवर्तन हम ऐसा भी लिख सकते हैं, जलवायु परिवर्तन एवं नमभूमि या जलवायु एवं नमभूमि परिवर्तन। तो इसका करंट से उठाया हमने, इसका सही आंसर हो जाएगा तेईस का ऑप्शन बी। तो तेईस का ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक ना। चलिएगा तेईस के बाद क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन अच्छा है एकदम और बहुत सिंपल है, आप लोग दे देंगे आंसर। विशेषतर विश्व भर में संकटग्रस्त जातियों की देखभाल के लिए रेड डाटा बुक प्रकाशित करने वाली संस्था का नाम पूछ रहा है। रेड इंडेक्स भी बोलते हैं हम इसको, रेड डाटा बुक भी बोलते हैं। एक दुनिया भर में जितनी भी जातियां प्रजातियां हैं उन सबको इस बुक में संकलित किया जाता है। संकटग्रस्त भी है और संकट संकट मुक्त भी है, मतलब विश्व में जितनी भी प्रजातियां हैं इसी बुक में शामिल की जाती है। दो प्रकार के इसमें पेज पाए जाते हैं, एक होता है ग्रीन पेज जिस पे जिसके ऊपर कोई संकट नहीं होता उसको हम ग्रीन पेज पर लिखते हैं, और एक होता है पिंक जिसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई संकट होता है उसको हम पिंक पेज पर लिख लेते हैं। पूछ रहा है ये पुस्तक जारी करने वाली संस्था का नाम, तो यह पुस्तक जारी करने वाली संस्था का नाम है IUCN। IUCN international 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 union conservation conservation for nature for nature, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ। अंतर्राष्ट्रीय, हिंदी है इसकी, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, संरक्षण संघ, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, ठीक है ना, यही संस्था है। आईयूसीएन इसका शॉर्ट नेम है। यह विश्व भर में संकटग्रस्त जीव जंतु या पेड़ पौधों की जो सारणी होती है, यानी जिसमें संकलित किया जाता है, रेड डाटा बुक को यही प्रकाशित करती है। आपसे पूछेगा आईयूसीएन का मुख्यालय, तो स्विट्जरलैंड के ग्लैंड शहर में है इसका मुख्यालय। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के ग्लैंड शहर में इसका मुख्यालय है। किसका? आईयूसीएन का, ठीक है ना। आपको फुल फॉर्म और इसका मुख्यालय और इसका कार्य क्या है, तीनों चीजें याद रखनी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 25, अनुवांशिक तरीके से सुधारे गए उत्पादों के व्यापार को रोकने के लिए कौन सा संधि किया गया? अनुवांशिक तरीके से सुधारे गए उत्पाद, इनको हम जीएम बोलते हैं, genetic modified, genetic modified, genetic modified को हिंदी में बोलते हैं अनुवांशिक रूप से सुधारे। जेनेटिक मतलब अनुवांशिक और मॉडिफाइड मतलब होता है किसी भी प्रकार का इसमें कुछ सुधार करना। हुआ क्या कि हमारे पास एक बीज है, उस बीज से उत्पादन कम हो रहा था, तो हमने उसके अनुवांशिकी गुणों में चेंज कर दिया, उसमें कुछ मिला दिया हमने, उस पर एक्सपेरिमेंट किया और उसके जो जीन था उस जीन में परिवर्तन कर दिया ताकि इससे उत्पादन अधिक हो सके, इससे उत्पादन अधिक हो सके। जैसे बीटी कपास, बीटी गेहूँ, ठीक ना। मैक्सिको से हमने हरित क्रांति कार्यक्रम जब हमारे यहाँ प्रारंभ किया गया तो हमने मैक्सिको से गेहूँ का बीज मंगाया था और उस बीज की उत्पादन क्षमता बहुत अधिक थी। हमारे यहाँ का गेहूँ था वो पाँच कुंटल गेहूँ आता था एक कुंटल गेहूँ से, लेकिन जब मैक्सिको का जो हमने गेहूँ मंगाया वो एक कुंटल से लगभग दस से बारह कुंटल उगा रहा था। तो ऐसा किस लिए हुआ? जब हमने उसके जीन में परिवर्तन कर दिया, जीन में परिवर्तन मॉडिफाइड कर दिया, जीएम फसल बोलते हैं, जीएम फसल, मॉडिफाइड, जेनेटिक मॉडिफाइड। तो अनुवांशिक तरीके से जब किसी उत्पाद को सुधार कर दिया गया, उसकी उत्पादन क्षमता बढ़ा दी गई, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसकी मांग हो गई, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मांग होने लगी। जब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मांग होने लगी तो जो देसी नस्ल के बीज थे उनकी मांग समाप्त हो गई, आर्थिक संकट उत्पन्न हो गया गेहूँ पर या अन्य फसल पर। तो उसके व्यापार को नियमित करने के लिए सन वर्ष 2000 में एक सम्मेलन बुलाया गया कोलंबिया के कार्टाजेना शहर में, कार्टाजेना सम्मेलन। और उस सम्मेलन में अनुवांशिक रूप से तैयार किए गए व्यापार को रोकने के लिए उसमें एक संधि या समझौता किया गया और बताया गया इसको वही बेच सकता है जिस देश ने इसका निर्माण किया है। जिस देश ने निर्माण किया है केवल वही इसका व्यापार कर सकता है, अन्य कोई इसका व्यापार नहीं कर सकता है। तो अनुवांशिक तरीके से सुधारे गए उत्पादों के व्यापार को रोकने के लिए कौन सा संधि किया गया? कार्टाजेना संधि किया गया। कब किया गया? 2000 में। कब किया गया? वर्ष 2000 में, ठीक ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 के बाद क्वेश्चन नंबर 26 अभी हाल ही में पंद्रहवीं बाघ गणना के आंकड़े प्रकाशित किए गए हैं। चौदहवीं गणना की अपेक्षा पंद्रहवीं गणना में बाघों की संख्या में कितने प्रतिशत वृद्धि हुई? प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर जो टाइगर है, हमारे बाघ है, उनकी उनकी गणना की जाती है। कितने वर्ष के अंतराल पर? चार वर्ष। दो हज़ार अठारह में गणना हुई थी और टाइगर दिवस जो हमारा है वो उनतीस जुलाई को मनाया जाता है। उनतीस जुलाई के दिन इस रिपोर्ट को प्रकाशित कर दिया गया और बताया गया कि चौदहवीं गणना की अपेक्षा जो पंद्रहवीं गणना है इसमें शेरों की संख्या में वृद्धि, यानी सॉरी शेर नहीं, बाघों की संख्या में वृद्धि की गई हुई है और ये वृद्धि किसी न्यूज़पेपर, किसी मैगजीन में 33 परसेंट मिलती है और किसी में 34 परसेंट मिलती है। सही आंसर क्या है? तो यहाँ पर हमने 33 और 34 में से केवल एक ही रखा है 34, और यही आपको सही मानना है। बाई चांस अगर ऑप्शन में 34 ना देकर 33 देता है तब 33 लगाइएगा, और 33 नहीं देके 34 देता है तो इसको लगा दीजिएगा। अब मान लीजिएगा एक ऑप्शन ऐसा देता है कि 33 भी और 34 भी है, तो आप 34 को टिक करेंगे। किसको करेंगे? 34, ये ऑथेंटिक है, ठीक है ना। तो कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? 34 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। कितने प्रतिशत की? 34 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 के बाद क्वेश्चन नंबर 27 पूछ रहे निम्न में से कौन द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण नहीं है? तो प्रदूषकों का हमने जब वर्गीकरण समझाया होगा, जो पेड बैच के बच्चे हैं जिनको हमने पढ़ाया है क्लास नोट्स में, हमने बताया था दो प्रकार के अवस्था के आधार पर दो प्रकार के होते हैं प्रदूषक। एक होते हैं अवस्था के आधार पर बात हो रही है, तो अवस्था के आधार पर दो प्रकार के प्रदूषक होते हैं। अवस्था के आधार पर दो प्रकार के प्रदूषक होते हैं, एक प्राथमिक प्राइमरी और दूसरा द्वितीयक। प्राथमिक प्रदूषक ऐसे प्रदूषकों को कहा जाता है, प्राथमिक प्रदूषक ऐसे प्रदूषकों को कहा जाता है जो अपने स्वतंत्र रूप में प्रदूषण उत्पन्न करते हैं, और द्वितीयक प्रदूषक ऐसे प्रदूषकों को कहा जाता है जो किसी दूसरे प्रदूषक के साथ मिलकर क्या करते हैं, प्रदूषण उत्पन्न करते हैं। तो पूछ रहा है द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण नहीं है, तो H2SO4 अभी बताए थे, H2SO4 में जब H2O और SO2 gas मिलती है तब कहीं जाके H2SO4 का निर्माण होता है, यानी इसमें कोई एक गैस अकेले नहीं है बल्कि दो गैस हैं, इसलिए ये द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण है। H2O, H2O2 में H2O प्लस नवजात ऑक्सीजन है, तो इसमें भी दो हैं, दो प्रदूषक हैं, तो ये भी हो गया। SO2 प्लस नवजात ऑक्सीजन मिलके निर्माण करते हैं SO3 का, यानी H2SO4, H2O2 और SO3 ये तीनों के तीन द्वितीयक प्रदूषक हैं। पूछ रहा है कि कौन सा द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण नहीं है, तो CO। CO किसी दूसरे गैस के साथ क्रिया नहीं करती है बल्कि स्वतंत्र रूप में प्रदूषण उत्पन्न करती है। सबसे अधिक प्रदूषण उत्पन्न करना है या सबसे खतरनाक वायु प्रदूषक है ये। तो सीओ इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर सीओ। तो अगर यहाँ पर ये पूछ रहा है द्वितीयक प्रदूषक का उदाहरण नहीं है, कौन नहीं है? सीओ। तो सीओ किसका उदाहरण हो जाएगा? प्राथमिक प्रदूषक का। किसका उदाहरण हो जाएगा? प्राथमिक प्रदूषक का। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 के बाद क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है समाचार पत्रों में दिखाई देने वाला शब्द गाडगिल समिति का संबंध किस क्षेत्र से है? जैव विविधता के संरक्षण से, प्रदूषण नियंत्रण से, वृक्ष संरक्षण से या पशुपालन से? जल्दी से आंसर दीजिएगा। गाडगिल समिति का जो संबंध है वो पश्चिमी घाट पर, पश्चिमी घाट से है। पश्चिमी घाट भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र में शामिल है। अधिक वर्षा होने के कारण यहाँ पर जैव विविधता का विकास अधिक होता है, यानी पश्चिमी घाट के संरक्षण या पश्चिमी घाट पर जैव विविधता के संरक्षण से इसका संबंध है। किस समिति का? गाडगिल समिति। कई बार गाडगिल समिति ना देके नाम देता है गाडगिल रिपोर्ट, तब भी आप यही मानेंगे जैव विविधता के संरक्षण से पश्चिमी घाट से है, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 के बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन सिंपल है, आपको आता है। ओजोन परत को सर्वाधिक क्षति पहुंचाने वाली गैस कौन सी है? ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? ओजोन मंडल में। और ओजोन मंडल किसे कहते हैं? तो ओजोन मंडल यानी समताप मंडल, ओजोन मंडल यानी समताप मंडल। यहां से धरातल से हमारे जो एसी हैं, जो हमारे रेफ्रिजरेटर हैं, फ्रिज और प्लास्टिक को जलाने से, प्लास्टिक प्लास्टिक को जलाने से जिस गैस का उत्सर्जन होता है, जो गैस निकलती है, उस गैस का नाम है सीएफसी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन का एक एक अणु मिलकर इसका निर्माण कर देते हैं। सबसे ज़्यादा हानिकारक एक, एक प्रकार की ग्रीन हाउस गैस है ये। जब यहाँ से धरातल से निकलती है तो जाके ये क्या कर रही है, जो ओजोन परत की लेयर है, लेयर की जो मोटाई है, ओजोन परत की जो मोटाई उसको हम डॉब्सन में नापते हैं, नीचे से टक्कर मार रही है। नीचे से टक्कर मारने के कारण उसकी मोटाई में क्या हो रही है, कमी हो रही है। उसको नाम दिया गया ओजोन परत की मोटाई में कमी को नाम दे दिया जाता है ओजोन क्षरण। क्या नाम दिया जाता है? ओजोन क्षरण। तो चाहे ओजोन परत को सर्वाधिक नुकसान पहुंचाने वाली गैस पहुंच पूछे या ओजोन क्षरण के लिए उत्तरदायी गैस कौन सी है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा C F C, chlorofluorocarbon. Chlorine, fluorine और कार्बन का एक एक अणु होता है, ठीक है ना। चलिए लास्ट क्वेश्चन है। पेयजल में कह रहा पेयजल, पेयजल मतलब पीने योग्य जल, पेयजल में नाइट्रेट की अधिकता होने से उत्पन्न होने वाली बीमारी है। अगर जो हमारा पीने वाला पानी है, शुद्ध पानी है, यदि उस पानी में नाइट्रेट यानी नाइट्रोजन की अधिकता हो जाती है तो इससे पूछ रहा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी उत्पन्न होगी? इटाई इटाई, फ्लोरोसिस, ब्लैकफुट या ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो इटाई इटाई तो हम जानते हैं कि कैडमियम से होता है और फ्लोरोसिस फ्लोरीन की अधिकता से होता है। अब ब्लैकफुट आर्सेनिक की अधिकता अधिकता से होता है। तो इसका सही आंसर क्या हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाता है इसका blue baby syndrome. Blue baby syndrome नाम की बीमारी हो जाती है इससे। कौन सी बीमारी हो जाती है? तो इससे ब्लू बेबी सिंड्रोम नाम की एक बीमारी उत्पन्न हो जाती है, ठीक ना। तो ये पर्यावरण से संबंधित तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने आपको सॉल्व कराए हैं। एग्जाम में इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी भी देर नहीं हुई है, जो भी हमारे ऑनलाइन बैच से जुड़ना चाहते हैं, हमारी संस्था के द्वारा एक नंबर जारी किया गया eight three eight two, eight three eight two nine double six, nine double six double seven nine, double seven nine. इस नंबर पर आपको केवल UPTET, केवल UPTET एंट्री लिखकर, एंट्री लिखकर सेंड कर देना है। जो भी बैच, आगामी बैच कब से आ रहा है, कब से चलेगा, कब से प्रारंभ होगा, क्या फीस है उसकी, जो भी आपको जानकारी चाहिए है वो इसी नंबर पे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ number eight three eight two nine six six seven seven nine, ठीक है ना। इसी नंबर पर आपको केवल UPTET एंट्री लिखकर भेज देना है। प्रत्येक दिन जिस प्रकार कल उमेश जी आए थे, बाल बाल मनोवैज्ञानिक क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, आज मैं आया हूँ। प्रत्येक दिन एक एक टीचर आएंगे और आपको ऐसे ही क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के इंटरव्यू, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उन क्वेश्चनों को कराएंगे, ठीक है ना। तो अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, और जो भी लोग जो अभी तक हमारे इस प्रोग्राम से छूटे हुए हैं, जुड़ना चाहते हैं, तो ये नंबर है, आप बस मैसेज कर दीजिएगा, हमारी टीम आपसे संपर्क करेगी और आपको एडमिशन दे दिया जाएगा, ठीक है ना। Thank you.